दिल्ली में लोकसभा चुनाव को एक हफते से भी कम का समय रहे गया है हमारे साथ जोड़ रहे हैं चानी चौक से आम आदमी के प्रताशी पंकज गुपता पंकज जी सबसे पहले जाना चाहेंगे जो आज आपने ये मैनिफेस्टो चानी चौक का रिलीस किया है जैसा कि आपने प्रेस कांफरेंस में सुना होगा सबसे बड़े जो महत्वपूर मुद्दे हैं उसमें एक मुद्दा सेलिंग का है दिली में विशेश का चानी चौक में बहुत बड़ी तादाद दुकानदारों की है व्यापारियों की है फैक्ट्री ओनर्स की है और सीलिंग से ये बुरी तरह से प्रभावित हुए है एक तो है ओनर्स जिनकी दुकाने है उन वो तो प्रभावित हुए है कोई इसमें दो लेगी तो ये बहुत बड़ा मुद्दा है जिसके उपर हमें काम करने के आवश्यक्ता है दूसरा दिल्ली के विभिन शेत्रों में चांदनी चौक के विभिन शेत्रों में लोगों ने ट्राफिक और इससे होता हुआ कंजेशन जिसतार लोगों को समय लगता है उसके उपर बहुत शिकायते की हैं तो उनका सबका हम साइंटिफिक ढंग से एक एनालिसिस करके देख कर कि क्या किया जा सकता है जिससे लोगों की परिशानी खत्म हो लोगों का जो मन वे एक दिमाग हिन्न हो जाता है ट्राफिक में फसने के कारण कैसे उस तरह उससे निजाद दिलाय जा सके इसके उसके उपर हम काम करेंगे ट्राफिक पुलिस के साथ मिलकर पुलिस के साथ मिलकर इंजियरिंग डिपार्टमेंट के साथ मिलकर रोड डिपार्टमेंट के साथ मिलकर एक एक कंजिशन पॉइंट को हम देखींगे और इसके उपर काम करेंगे तीसरा बड़ा म मैं तो यह समझता हूं कि अगर हम इन भागों को सही रूप से डवलप कर सकें तो यह पूरे दिल्ली के लिए एक हवा देने का एक सोर्स बन सकता है तो डीडिये के साथ लगकर जोड़ देकर मिलकर जो भी जूरत पड़े हम इन पार्कॉं को सिध्ड़र करेंगे यह दोले ब के भी जो प्रताशी है कॉंग्रेस के भी कॉंपिटिशन को कैसे देख रहे हैं जो बीजेपी से हर्च वर्दन है कॉंग्रेस से जेपी अगरवाल है किस से जादा बड़ी चुनोती मिल सकते हैं मैं ये समझता हूं कि जो मैं पिछले अब पांसा दिनों में देख रहा हूं मुझे लगता है चुनोती लगबख खत्म हो चुकी है जनता एकदम समू में अब आकर अपना सपोर्ट हमें दे रही है अगर सड़कों पे जिस तरह से वो अपना प्यार जता रही है उनका बॉड करना कहीं काफी पुरानी हो चुकी है उसका जनता पे आपको असर दिख रहा है कि कहीं न कहीं कुछ उसके बारे में कोई बात नहीं करता आखरी सवाल पंकत जी तेईस मही को रिजल्ट आने वाला है कितनी सीटे जिते वे देख रहे हैं हम आदे बढ़े साथ की साथ थैंक झाल झाल